बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो है वर्ल्ड organizations. मींस कौन सी वर्ल्ड organizations हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, यानी उनके बारे में जनरली क्वेश्चन जो है वो पेपर में आ सकता है। तो इस सिलसिले में सबसे पहली जो ऑर्गेनाइजेशन है वो है UNO. UNO means United Nations Organization. United Nation Organization जो है ये बेसिकली इसका जो चार्टर्ड साइन हुआ था वो ट्वेंटी सिक्स जून 1945 में हुआ था, ठीक है। और फिर ये फॉर्म्ड हुई, यानी ये जब ये कंप्लीट बन गई वो ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945 है, ठीक है। तो इसके जब अगर क्वेश्चन आए कि इसका चार्टर्ड कब साइन हुआ था तो वो ट्वेंटी सिक्स जून 1945 को हुआ था। और जब ये आए कि ये फॉर्म कब हुई है तो वो ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945 को आप बताएंगे, ठीक है। उसके बाद है नेम सजेस्टेड बाय, इसका नाम किसने डिसाइड किया, वो एफ डी रूजवेल्ट हैं। ये बेसिकली अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, ये वाहिद प्रेसिडेंट हैं अमेरिका के जो चार दफ़ा इलेक्ट हुए हैं, या इसको कह सकते हैं कि लास्ट ऐसे प्रेसिडेंट हैं जो फोर टाइम जो हैं वो इलेक्ट हुए हैं अमेरिका में। इसके बाद फिर 1950 में जो है वो लॉ आ गया था कि कोई भी जो प्रेसिडेंट है वो दो बार से ज़्यादा नहीं बन सकता, और अब जो है वो सेकंड टाइम के बाद जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है वो फिर नहीं रहता, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जो है इसका जो सेक्रेटरीट है वो कहाँ पे है? इसका सेक्रेटरीट जो है वो न्यूयॉर्क के अंदर है, न्यूयॉर्क सिटी में है। मेंबर्स की तादाद इसकी 193 मेंबर्स हैं इसमें, और इसके जो ऑर्गन्स हैं सिक्स इसके ऑर्गन्स, यानी फर्दर जो इसकी आगे डिवीजन्स हैं या सब सेक्शंस हैं वो सिक्स हैं, जिनमें ये जनरल असम्बली हो गई और वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल हो गई, इस तरह इसके सिक्स जो हैं वो मज़ीद आगे मेंबर्स हैं। आगे इसका जो रीजनल सेक्रेटेरिएट है वो जिनीवा में है, ठीक है, और जो कि स्विट्ज़रलैंड में है। उसके बाद ये वेनेजुएला में है जो कि ऑस्ट्रिया में है, और नैरोबी नैरोबी में है जो कि कीनिया में है, ठीक है। ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो हैं इसकी सिक्स हैं, सिक्स ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं इसमें शामिल, जिसमें अरबिक है और चाइनीज़ है, फ्रेंच है, इंग्लिश है, रशियन है और स्पेनिश है। ये सिक्स लैंग्वेजेस जो हैं वो यूएनओ में की ऑफिशियल लैंग्वेजेस में शामिल हैं, ठीक है। इसके बाद जो दूसरी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन आती है वो है OIC. OIC means Organizations of Islamic Cooperation. OIC जो है ये मुसलमानों की कह लें कि एक organizations हैं जिसमें मुस्लिम कंट्रीज़ जो हैं वो जिसको ज्वाइन किए हुए हैं और यहाँ पे मुस्लिम कंट्रीज से रिलेटेड इश्यूज़ जो हैं वो डिस्कस किए जाते हैं। ये फॉर्म हुई ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर 1969 को। इसका जो सेक्रेटरीट है वो जद्दा यानी सऊदी अरेबिया में है। फर्स्ट इस्लामिक जो समिट था वो ट्वेंटी Two to twenty five September 1969 में हुआ था रबाट मोरक्को के अंदर। ठीक है तो इसके मेंबर्स की तादाद जो है वो 57 है। नेम चेंजेस ऑन इसका नाम जो है वो तब्दील हुआ था ट्वेंटी जून 2011 में। इसका जो पहला नाम था वो था ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस। वहाँ से फिर इसको चेंज करके ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन जो है वो रखा गया। ओनली पाकिस्तानी जो इसका सिक्योरिटी कह लेंगे सेक्रेटरी जनरल था वो उसका नाम था सैयद शरीफुद्दीन पीरज़ादा। ठीक है शरीफुद्दीन पीरज़ादा जो है वो एक ही हमारा जो है वो इसका सेक्रेटरी जनरल जो है वो बना है और उसका नाम जो है मैंने आपको बता दिया। ठीक है अच्छा इसके बाद जो है वो नेक्स्ट जो ऑर्गेनाइजेशन आती है उसका नाम है नेटो। नेटो जो है ये basically North Atlantic Treaty Organizations का ये एब्रीवेशन है। ये जो है वो बनी थी फोर्थ अप्रैल 1949 को। इसका हेडक्वार्टर जो है वो ब्रसल में है। ब्रसल कहाँ पे है? वो बेल्जियम में है। ठीक है, और इसके मेंबर्स की तादाद जो है वो थर्टी है। न्यूएस्ट मेंबर जो इसका बना है वो नॉर्थ मैकेडोनिया है, जो twenty seventh March two thousand twenty में बना। ठीक है, तो ये नेटो था। अच्छा, नेटो के बाद आता है जो नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो है आईएमएफ। आपने अक्सर सुना होगा आईएमएफ से हमने कर्ज़ा ले लिया है, ठीक है जी, आईएमएफ की किस्त आ गई है, आईएम हमें आईएमएफ जो है वो हमें कर्ज़ा नहीं दे रहा। तो ये आईएमएफ क्या है? ये बेसिकली आईएमएफ जो है ये बना था ट्वेंटी सेवन्थ दिसंबर 1945 को। इसका हेडक्वार्टर जो है वो वाशिंगटन डीसी में है। इसके मेंबर्स की तादाद जो है 189 है। पाकिस्तान ने इसको ज्वाइन किया था अलेवेंथ जुलाई 1950 को। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन आती है वो है वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक जो है ये ये भी जुलाई 1945 को बना था और इसका हेडक्वार्टर भी जो है वो वाशिंगटन डीसी में है। इसके मेंबर्स की तादाद भी 189 है और पाकिस्तान ने इसको जो ज्वाइन किया था वो भी 11 जुलाई 1950 को किया था। ठीक है, तो ये था वर्ल्ड बैंक। इसके बाद आ जाता है एडीबी। एडीबी क्या है? Asian Development Bank. Asian Asian Development Bank जो है ये भी इस्टेब्लिश हुआ था नाइनटीन्थ दिसंबर 1966 को, उन्नीस सौ छियासठ को यानी, और हेडक्वार्टर था इसका जो मनीला फिलीपाइंस के अंदर जो है वो इसका जो है वो हेडक्वार्टर है। मेंबर्स इसके हैं सिक्सटी एट सिक्सटी एट जो है वो इसके टोटल मेंबर हैं। अच्छा इसके बाद जो अगली ऑर्गेनाइजेशन आती है वो है European Union. European Union mean कि यूरोप के जितने कंट्रीज़ हैं उन्होंने मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई है जिसको यूरोपियन यूनियन का नाम दिया गया। ठीक है, ये इस्टेब्लिश हुई थी यकम नवंबर 1993 को और नीदरलैंड में और जो इसका हेडक्वार्टर है वो ब्रसल में है और ब्रसल जो है वो बेल्जियम का शहर है, वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। मेंबर्स की तादाद है इसकी ट्वेंटी सेवन। पहले इसके मेंबर की तादाद ट्वेंटी एट थी, एक कम हो गया है। अब कौन कम हो गया है? मैंने पहले भी बताया था कि इसमें से बेसिकली यूके जो है यूनाइटेड किंगडम जो है वो निकल गया। इंग्लैंड ने ये डिसाइड किया है कि वो अब यूरोपीय यूनियन का हिस्सा नहीं रहेंगे और इस वजह से जो है वो इनके जो मेंबर्स हैं उनकी तादाद जो है वो ट्वेंटी सेवन रह गई। और यूके ने कब इसको छोड़ा था? तो वो thirty one January two thousand twenty date है जिसमें यूके ने ये कह लें कि डिसीजन किया था यूरोपीय यूनियन से निकलने का। ठीक है, तो ये ओवरऑल जो है ये मशहूर कह लें या टॉप की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनसे रिलेटेड जो है वो आपके पेपर में क्वेश्चन आ सकता है। क्वेश्चन जो है वो अब किस तरह आ सकता है? क्वेश्चन जो है वही कि आपसे इनकी पहले तो हो सकता है कि एब्रीविएशंस पूछी जाएँ, यानी पूरे नाम हो सकता है इनको, इनके पूछे जाएँ। तो मैंने इनके पूरे नाम जो हैं वो आपको बताए हैं। दूसरी बात ये है कि आपको ये मेरे लेक्चर के साथ साथ आप नोट्स अगर बनाते जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा आसानी होगी इनको याद करने में भी और पेपर में इनका आंसर करने में भी। ठीक है, तो वो जो है यही पूछा जा सकता है कि वही किसकी एब्रीविएशंस हैं, यानी जो कह लें कि यूएनओ का पूरा जो है वो क्या नाम है, ठीक है, और ओआईसी जो है ये किसकी एब्रीविएशन है, फिर वही ये कब जो है वो इस्टेब्लिश हुई, इसके कितने मेंबर हैं, ठीक है। तो ये इसी तरह जो है वो बाकी यूएनओ के बारे में भी ऐसे ही पूछा जा सकता है, नेटो के बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है, जिसे कहते हैं कि सबसे जो टॉप के कह लें कि इसमें हैं वो आप यूएनओ को रख सकते हैं और दूसरा जो ओआईसी है, इससे रिलेटेड जो है वो पहले भी क्वेश्चन लास्ट पेपर्स में भी आ चुके हैं और मज़ीद दोबारा भी पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो ये ओवरऑल जो है वो वर्ल्ड organizations थी जिनका मैंने आपको जो है वो लेक्चर दिया है। उम्मीद है आपको इसकी समझ आई होगी। मज़ीद अगर आपको किसी चीज़ में कोई कन्फ्यूजन हो और आप नहीं समझ पाए तो आप कमेंट में मुझे जो है वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं और मैं कोशिश करूँगा कि आपको उसका आंसर जो है वो समझा दूँ। ठीक है, इसी तरह वन बाय वन जो है एक एक लेक्चर के अंदर कोई टॉपिक को जो है वो डिस्कस करते जाएंगे और उम्मीद है आप इसको नोट करते जाएंगे और अपने नोट्स बनाएंगे और इन्हीं नोट्स को फिर आप अपने माइंड में रख के पेपर में जाएंगे और इंशाल्लाह जो है वो आप लैट को क्लियर कर लेंगे। ठीक है, तो ओके, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज़।